Hello everyone, this is me Nivedita Aggarwal and I welcome you all to my YouTube channel. Hope you all are doing well. तो ये है हमारा रियल नंबर सीरीज़ का lecture number five. First three lectures में हमने पढ़ा था सभी बेसिक कॉन्सेप्ट जो कि यूज़ होने वाले थे हमारे exercise 1.1 में, और अपना फोर्थ लेक्चर में हमने किया exercise 1.1 के सभी क्वेश्चन सॉल्व। और आज उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए हम करेंगे अपना लेक्चर नंबर 5, जिसमें हम पढ़ेंगे Irrational numbers के बारे में। तो अगर आपने प्रीवियस लेक्चर्स को नहीं देखा तो जाकर देख लीजिए, प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और साथ ही मेरा Telegram group भी ज्वाइन कीजिए ताकि आपको सभी अपडेट्स मिलती जाएं, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं हम अपना आज का लेक्चर, जिसमें हम पढ़ेंगे Irrational number के बारे में। तो Irrational number क्या होता है? अगर हम इसके नाम से जाएं, Irrational number मतलब जो रैशनल नहीं होते। तो पहले समझेंगे रैशनल नंबर क्या होते हैं। रैशनल नंबर वो नंबर्स जिनको हम p by q की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, और साथ ही हमारा q जो है ज़ीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए। P and q जो होंगे हमारे इंटीजर्स होते हैं। यही हमने बेसिक डेफिनेशन पढ़ी है रैशनल नंबर की, कि रैशनल नंबर्स क्या होते हैं, वो नंबर्स जिनको हम p by q की फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं, q हमारा ज़ीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए, p and q हमारे इंटीजर्स होते हैं। तो Irrational numbers क्या हुए? Irrational numbers वो नंबर्स होते हैं जिनको हम p by q की फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, p by q की फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। ठीक है, तो यही इसकी बेसिक डिफरेंस है। Rational number p by q की फॉर्म में रिप्रेजेंट होते हैं, irrational number p by q की फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं होते। फॉर एग्जाम्पल, हमारे रूट में आने वाले सभी numbers, for example root two, root three, root five, root seven, so on, plus हमारा पाई जिसको हम सर्कल में यूज़ करते हैं, और कुछ ऐसे नंबर, फॉर एग्जांपल 0.01001 0001 so on. अब ये कौन से नंबर्स होते हैं? ये नंबर्स बोल, इन नंबर्स को हम बोलते हैं non terminating non repeating numbers. मतलब वो नंबर्स, वो डेसिमल नंबर्स जो कि टर्मिनेट, ख़त्म नहीं हो रहे और साथ ही रिपीट भी नहीं हो रहे। देखिए इस नंबर को, ये नंबर आगे बढ़ता जा रहा है, ख़त्म नहीं हो रहा और रिपीट भी नहीं हो रहा, क्योंकि हर एक वन के बाद दो ज़ीरोज़ आ रहे हैं, फिर वन के बाद तीन ज़ीरो आए, तो ये हमारा जो ज़ीरोज़ की वैल्यू है, नंबर जो हैं, ये इंक्रीज़ हो रहे हैं। पहले दो आएगा, फिर तीन आएगा, फिर चार आएगा, ऐसा आएगा। तो रिपीट तो नहीं हो रहा, ये पैटर्न फॉलो कर रहा है, कुछ रिपीट नहीं हो रहा। तो इस टाइप के नंबर्स को बोलते हैं non terminating non repeating numbers. तो ये भी हमारे Irrational numbers होते हैं। तो I hope आपको बेसिक समझ आ गया होगा रैशनल नंबर और Irrational number के डिफरेंस में। अब Irrational number को आगे फर्दर डिवाइड किया गया है हमारा pure and impure irrational number. तो समझते हैं उसमें क्या डिफरेंस है।
Okay, so pure irrational numbers क्या होते हैं? वो नंबर्स, वो Irrational numbers जो कि बिल्कुल प्योर है, मतलब जिसमें कोई मिलावट नहीं हुई। किस तरह की मिलावट? मतलब वैसे ही रैशनल नंबर जिसमें हम कुछ रैशनल नंबर को ऐड नहीं कर रहे। एग्जाम्पल हमारा जैसे रूट टू है या root 3 है, ये जैसे नंबर जो हैं इसमें हमारा रूट अलग नहीं हो सकता, टू और थ्री जो है रूट से अलग नहीं हो सकते, बाहर नहीं आ सकते। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, ट्वेंटी फाइव का क्यूब रूट। ये आपको पता है ना कि इसको अगर हमने लिखा है ट्वेंटी फाइव और रूट लगाकर यहाँ पे थ्री लिखा है तो इसका मतलब क्यूब रूट होता है। तो ट्वेंटी फाइव का क्यूब रूट जो होगा ये भी प्योर Irrational नंबर है। क्यों प्योर है? क्योंकि यहाँ पे जो ट्वेंटी फाइव है ये रूट से बाहर नहीं आ सकता। ट्वेंटी फाइव को हम फाइव इंटू फाइव करके लिख सकते हैं, लेकिन क्यूब रूट से बाहर निकलने के लिए हमारे पास तीन फाइव होने चाहिए, उसका पेयर होना चाहिए। तीन फाइव का पेयर होता तो वो रूट से बाहर निकलता। तो यहाँ पर तो दो है तो ये बाहर नहीं आ सकता। तो ये हमारा हो गया प्योर Irrational नंबर। एक और एग्जाम्पल, सपोज हमारा seven root root seven, root seven भी बाहर नहीं आ सकता, तो ये भी हमारा हो गया प्योर Irrational numbers. तो ऐसे नंबर सभी इनको हम बोलते हैं प्योर Irrational numbers. वहीं हमारे इम्प्योर Irrational numbers कौन कौन से होते हैं? जिसमें कुछ इम्प्योरिटी है, मतलब कुछ मिक्सचर है। किसका मिक्सचर? रैशनल नंबर का। मतलब कि जो हमारे इम्प्योर Irrational numbers हैं उसमें रैशनल और इरेशनल का मिक्सचर है। कैसे समझते हैं कि एग्जाम्पल से। फॉर एग्जाम्पल हमारा रूट ट्वेंटी एट, ठीक। अब आप इसको बोलेंगे कि हम इसको ट्वेंटी एट को फैक्टराइज कर सकते हैं। हाँ बिल्कुल कर सकते हैं। इसको हम लिख सकते हैं two into two into seven, four seven से ट्वेंटी एट होता है ना, तो two into two into seven लिख सकते हैं। अब रूट से बाहर आने के लिए, स्क्वायर रूट से बाहर आने के लिए आपके पास किसी भी नंबर का पेयर होना चाहिए। तो यहाँ पे पेयर फॉर्म हो रहा है, टू इंटू टू का पेयर है एक, तो इसका मतलब ये जो टू इंटू टू है ये रूट से बाहर आ सकता है, लेकिन बाहर आकर सिंगल टू ही रहेगा। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं टू रूट सेवन। तो मतलब हमारा जो रूट ट्वेंटी एट है इसको हमने टू रूट सेवन की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दिया, मतलब इसमें से कुछ नंबर बाहर निकल चुका है। अब इधर ध्यान से देखिए, जो टू है हमारा ये तो हमारा रैशनल नंबर है, लेकिन जो हमारा रूट सेवन है ये हमारा Irrational नंबर है। तो ये बना ना रैशनल और इरेशनल की को मिलाकर हमारा एक रूट ट्वेंटी एट बना। तो इसीलिए इसको बोलेंगे हम इम्प्योर Irrational नंबर, जिसमें कि रैशनल और इरेशनल दोनों मिलकर एक नंबर बनता है, उसको बोलते हैं इम्प्योर Irrational numbers. और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे हमारा एक नंबर है फाइव प्लस रूट टू।
क्योंकि इसमें रूट टू है इसलिए ये पूरे नंबर को हम Irrational numbers बोलेंगे। लेकिन ये बना किससे मिलकर है? एक रैशनल नंबर और एक Irrational numbers को मिलकर बना है, इसलिए ये हो गया हमारा इम्प्योर Irrational numbers. वैसे ही हम इसको लिख सकते हैं, एक एग्जाम्पल लेते हैं फाइव माइनस रूट टू, ये भी हमारा इम्प्योर Irrational numbers है, रैशनल और इरेशनल को मिलाकर बना है। ठीक, एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, ये एक आ गई हमारी टू रूट सेवन बता दिया, रैशनल इरेशनल को मिलाकर बना है। फिर एक एग्जाम्पल लेते हैं हम root two by five, root two by five, तो ये किस कैसे बना है? इरेशनल और रैशनल को मिलाकर बना है। फाइव बाई रूट टू भी लिख सकते हैं, ये भी एक एग्जाम्पल है, ये रैशनल और इरेशनल को मिलाकर बना है। तो मतलब जो हमारे इम्प्योर Irrational numbers होते हैं वो हमारे रैशनल और इरेशनल को मिलाकर बनते हैं। अगर आपने इस, इन सब एग्जाम्पल्स को आराम से नोटिस किया तो आपको पता चला होगा कि हम जब भी किसी रैशनल के साथ इरेशनल जोड़ देते हैं तो वो नंबर पूरा इरेशनल ही बनता है। मतलब ये कि रैशनल के साथ आप कुछ भी इरेशनल प्लस करो, माइनस करो, मल्टीप्लाई करो, डिवाइड करो, कुछ भी करो, तो वो पूरा नंबर इरेशनल फॉर्म हो जाता है। मतलब Irrational numbers जब किसी रैशनल नंबर के साथ जुड़ता है तो उसको अपने जैसा ही बना लेता है। इससे आपको कुछ प्रॉपर्टी समझनी ज़रूरी है कि रैशनल पर प्लस इरेशनल हमारा हमेशा इरेशनल फॉर्म करेगा, रैशनल माइनस इरेशनल हमेशा इरेशनल नंबर फॉर्म करेगा, रैशनल मल्टीप्लाई इरेशनल भी हमारा इरेशनल फॉर्म करेगा, रैशनल डिवाइडेड बाय इरेशनल भी इरेशनल फॉर्म करेगा। और ये सारे क्या होते हैं हमारे इम्प्योर Irrational numbers. तो इस चीज़ को ध्यान रखना, चाहे रैशनल डिवाइडेड बाय इरेशनल बोल दो, चाहे इरेशनल डिवाइडेड बाय रैशनल बोल दो, तो हमारा जो सॉल्यूशन आंसर आएगा वो हमेशा Irrational numbers ही आएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इस चीज़ को ध्यान रखना। तो I hope आपको Irrational numbers के बारे में सारी डिटेल समझ आ गई होगी। Irrational numbers को हम प्योर और इम्प्योर Irrational numbers में डिवाइड करते हैं। प्योर मतलब जिसमें हमारा जो रूट है उससे बाहर नहीं आ सकता कोई नंबर, बिल्कुल प्योरली वो Irrational numbers है। जबकि इम्प्योर में क्या बताया, रैशनल और इरेशनल को मिलाकर बनता है, वो हो गया हमारे इम्प्योर Irrational numbers. तो अब इसी से आगे बढ़ते हैं, हमारा NCERT की थ्योरम नंबर 1.2 समझते हैं हमारी थ्योरम क्या कहती है। NCERT की Theorem 1.2 थ्योरम है हमारी, let p be a prime number, if p divides a square then p divides a where a is a positive integer. मतलब क्या इसका, हमें बोला है कि p हमारे पास एक प्राइम नंबर है और साथ ही बोला कि अगर p जो है ए स्क्वायर को डिवाइड कर सकता है तो p a को भी डिवाइड करेगा और a हमारा पॉजिटिव इंटीजर है। तो ये बहुत अंडरस्टूड सी चीज़ है कि p अगर हमारा ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो वो p a को भी डिवाइड करता ही है, करेगा ही। लेकिन एक एग्जाम्पल के हेल्प से समझते हैं। अब इसका जो पूरा प्रूफ दिया गया बुक में वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे एग्जाम में नहीं आएगा, ना ही हमारे सिलेबस में है। बस हम इसका एक एग्जाम्पल लेकर समझते हैं कि इसका मतलब क्या है, पूरे पूरे थ्योरम का। लेट सपोज हमारे पास p एक प्राइम नंबर हम लेट कर लेते हैं थ्री, थ्री प्राइम नंबर है, ठीक, और a हम लेट कर लेते हैं नाइन, ठीक है। अब बोला कि p जो है ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है, मतलब a square by p is equal to nine का स्क्वायर आ गया एट्टी वन डिवाइडेड बाई p हो गया हमारा थ्री। तो ये इसको डिवाइड करेगा, बिल्कुल करेगा, तो ये आ जाएगा हमारा ट्वेंटी सेवन। पी ने ए स्क्वायर को डिवाइड कर लिया, अब हमें दिखाना है कि वो पी जो है ए को भी डिवाइड करेगा, ठीक, मतलब ए बाई पी जो है हमारा, ए हमारा है नाइन और पी हमारा है थ्री। अब ये थ्री जो है नाइन को भी डिवाइड करेगा तो आ जाएगा थ्री। बस यही था हमारा कि अगर पी जो है ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो पी ए को भी डिवाइड करेगा, बस इतना सा इसका मतलब है। और दूसरी तरह से भी अगर समझें कि ए स्क्वायर बाय पी को मैं a into a by p भी लिख सकती हूँ। अब आपको पता है कि a into a by p लिखा हुआ है, तो ये जो पी है ये ए के साथ भी डिवाइड हो रहा है, इस ए के साथ साथ भी डिवाइड हो रहा है। तो सिंपल सी बात है, अगर ए स्क्वायर से डिवाइड करा तो ये ए से डिवाइड तो करेगा, ये अंडरस्टूड सी बात है। बस इतनी इसकी थ्योरम है। ये थ्योरम जो है हमारी यूज़ होगी आगे आने वाले क्वेश्चंस में, जिसमें हम प्रूफ करेंगे कि हमारा नंबर जो है इरेशनल नंबर है। तो ये थ्योरम बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है उसके लिए। अब समझते हैं एक और थ्योरम, वो थ्योरम कम एग्जाम्पल है क्योंकि उसी थ्योरम के बेस पर ही हमारे पास आगे क्वेश्चंस दिए गए। समझते हैं हमारा Theorem 1.3। अब ये Theorem 1.3 है कि हमारी है root two is irrational. हमें ये प्रूफ करना है, हमें पता है रूट टू इरेशनल होता है, लेकिन हम इसको प्रूफ करेंगे। और यही थ्योरम के बेस पर ही आगे क्वेश्चंस भी हैं हमारे एग्जाम्पल और एक्सरसाइज में, जिसमें हमें प्रूफ करना है कि हमारे पास जो नंबर दिया है वो इरेशनल नंबर है। तो ऐसे क्वेश्चंस को प्रूफ करने की अप्रोच कैसी रहती है? अप्रोच ऐसी है कि हमें बोला है कि वो इरेशनल नंबर है, पर हम बोलेंगे नहीं वो इरेशनल नहीं रैशनल नंबर है, और रैशनल ही प्रूफ करने के आगे कंटिन्यू करेंगे। और जैसे हम रैशनल प्रूफ करेंगे ना, एंड में आते आते हमें लगेगा कि नहीं हमने गलत बोला था, हमारा जो पहला अजम्पशन था वो कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है हमारी स्टेटमेंट से, तो इसका मतलब नंबर जो है इरेशनल है। ये वही बात हो कि जैसे कुछ शरारती बच्चे होते हैं, उनके पेरेंट्स अगर उनको किसी चीज़ के लिए मना करें तो वो बोलते हैं नहीं नहीं हमारे पेरेंट्स गलत बोल रहे हैं, हम प्रूफ करेंगे कि हम सही हैं वो गलत है, और वो वही चीज़ प्रूफ करने लग जाते हैं। लेकिन जैसे जैसे प्रूफ करते हैं कुछ टाइम बाद फिर उनको रियलाइज़ होता है कि नहीं पेरेंट्स सही बोल रहे थे, हम ही गलत बोल रहे थे। तो जो पेरेंट्स ने बोला वो चीज़ प्रूफ हो जाती है। स्टार्ट उन्होंने कैसे किया कि हम सही हैं पेरेंट्स गलत है, बस वही चीज़ यहाँ पे करनी है। क्वेश्चन में हमें बोला कि इरेशनल है, लेकिन हम बोलेंगे नहीं आपने गलत बोला है, इरेशनल नहीं रैशनल है, हम रैशनल प्रूफ करने के आगे कंटिन्यू करेंगे। लेकिन फिर एंड आते आते उनकी बात सही हो जाएगी, हमारी गलत हो जाएगी, बस ऐसे वही करना है। तो करते हैं स्टार्ट। अब ये जो इस टाइप के क्वेश्चंस होते हैं इसको लर्न करना, थोड़ा स्टेप्स को समझना भी है और थोड़ा सा इसको लर्न भी करना है, पर मैं साथ के साथ ही आपको एग्जाम्पल की हेल्प से समझाती जाऊंगी हर एक स्टेप कि मतलब क्या है उसका, पूरा क्रैमिंग नहीं करेंगे हम। स्टार्ट करते हैं। वही हमें बोला कि रूट टू इरेशनल नंबर है, लेकिन हम एज्यूम करेंगे कि हमारा रूट टू जो है इज़ रैशनल। हम बोलेंगे नहीं इरेशनल नहीं, रैशनल है। अगर रैशनल है इसका मतलब जो रूट टू है वो हमारा पी बाई क्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट होगा। मैंने बताया था रैशनल नंबर क्या होते हैं जिनको हम पी बाई क्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो हम बोलेंगे कि रूट टू जो है वो पी बाई क्यू के इक्वल है और क्यू हमारा ज़ीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए। ये होगी फर्स्ट कंडीशन रैशनल के लिए। अब सपोज करते हैं कि हमारा जो पी और क्यू है इनके पास कुछ कॉमन फैक्टर है other than one. Suppose P and Q have a common factor other than one, मतलब ये पी और क्यू जो है हमारा कंपोजिट नंबर है, हम ऐसा सपोज करें। क्या मतलब इसका अदर देन वन? एग्जाम्पल लेते हैं, साथ साथ एग्जाम्पल समझेंगे फिर याद भी आसानी से हो जाएगा, मुश्किल नहीं रहेगी। लेट सपोज मेरे पास पी जो है वो सिक्स है और क्यू मेरा है एट, तो six by eight, six by eight का जो कॉमन फैक्टर क्या होगा हमारा, वैसे तो हिडन है टू होता है, लेकिन फिर भी दिखा देती हूँ वापस। सिक्स को हम लिखते हैं टू इंटू थ्री, एट को लिखेंगे टू इंटू फोर, तो दोनों में टू कॉमन है, तो इसका मतलब टू जो है हमारा कॉमन फैक्टर है अदर देन वन। वही चीज़ इसमें बोली कि सपोज करो कि पी और क्यू जो है उसके पास एक कॉमन फैक्टर है अदर देन वन, तो इसका मतलब अगर हम इस कॉमन फैक्टर से पी, पी और क्यू को डिवाइड कर देंगे तो हमारा एक नया नंबर आएगा। जैसे अगर मैं इस पी और क्यू को कॉमन फैक्टर से डिवाइड कर दूं, मतलब टू और टू काट दूं, डिवाइड कर दूं, तो हमारे पास जो नया नंबर आएगा वो थ्री बाई फोर आ जाएगा। वही चीज़ यहाँ पे करनी है। तो फिर आगे क्या लिखना है, then we divide by the common factor to get root two is equal to A by B. मतलब अगर हमने जब कॉमन फैक्टर से डिवाइड कर दिया, पी और क्यू में जो कॉमन फैक्टर है उससे डिवाइड कर दिया, तो हमें एक नया नंबर मिलेगा ना, तो उस नया नंबर को हम बोल देंगे ए बाई बी, जैसे यहाँ पे थ्री बाई फोर मिला था। इतनी बात समझ आ गई। और जो हमारा ए और बी है अब है को प्राइम, ये नया टर्म है, ए और बी हमारे हैं को प्राइम। को प्राइम क्या होते हैं? वो नंबर्स जिनके पास वन के अलावा और कोई कॉमन फैक्टर नहीं होता, उसको बोलते हैं को प्राइम। अब यहाँ पर हम, हमारे पास पी और क्यू में कॉमन फैक्टर था, हमने उससे डिवाइड कर दिया। अब जो कॉमन फैक्टर रह गया वो सिर्फ वन है, वन के अलावा और भी कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, इसलिए ए और बी को हमने बोल दिया co prime factor. Example three by four, three by three, three by four में वन के अलावा और कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, तो को प्राइम नंबर्स कौन से हो गए? वो नंबर्स जिनके पास वन के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होता। तो इतनी बात समझ आ गई। अब हम इसको अब सॉल्व करेंगे, ये बी को हम वहाँ ले जाएंगे तो बी रूट टू हमारा आ गया ए के इक्वल, ठीक।
अब हमारा b जो है b root two is equal to a है, हम करेंगे स्क्वायरिंग बोथ साइड, रूट को हटाना है हमने, तो स्क्वायरिंग बोथ साइड की तो ये हमारा बन गया b square into two is equal to a square, मतलब two b square is equal to a square. ठीक, इसका क्या मतलब है, देखकर पता चल रहा है कि मतलब टू जो है ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है। अगर टू बी स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर रहा है तो ए स्क्वायर से तो डिवाइड कर रहा है ना। देखिए कैसे, b square is equal to a square by two करके लिख सकते हैं, तो जो ए टू है ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है, तो मतलब हम लिख सकते हैं कि therefore two divides a square, मतलब हमारा जो टू है वो ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है। अब बाय Theorem 1.2 जो कि अभी हमने पढ़ी, हमें उसमें क्या बोला था, अगर p जो है वो डिवाइड कर रहा है ए स्क्वायर को तो इसका मतलब p जो है डिवाइड करेगा a को, यही बोला था ना। सेम वही चीज़ कि अगर टू जो है ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है, इसका मतलब टू जो है वो ए को भी डिवाइड कर रहा होगा। अब अगर टू ए को डिवाइड कर रहा है तो किसी के साथ मल्टीप्लाई भी तो हो रहा होगा। मतलब ये कि हम अगर बोल रहे हैं कि ए बाई टू है तो वो किसी नंबर के इक्वल होगा, तो हम लेट कर लेते हैं वो नंबर हमारा है सी। मतलब हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि a is equal to two c, हमारा सी जो है इंटीजर है, सम इंटीजर। ठीक है, इतनी बात समझ आ गई, ये एक स्टेप हो गया, इतनी बात समझ आ गई। अब ये जो हमारे पास a is equal to two c है उसको हम सब्सटीट्यूट करेंगे जहाँ पे हमने स्क्वायरिंग बोथ साइड की थी यहाँ पर। ठीक है, इसको मैं नंबर वन दे देती हूँ, ये नंबर टू दे देते हैं। सब्सटीट्यूट टू इन वन, तो मतलब हमारा two b square is equal to a की जगह हमने टू सी डालना है, तो ए का स्क्वायर हो गया टू, टू का, टू सी का स्क्वायर, मतलब two b square is equal to four c square. ठीक, या मैं इसमें से टू कॉमन लेकर ऐसा लिख सकती हूँ कि बी स्क्वायर जो है हमारा टू सी स्क्वायर का इक्वल है। ठीक है, अब यहाँ पर देखकर हमें पता चल रहा है कि टू जो है डिवाइड कर रहा है बी स्क्वायर को। ठीक है, तो it means two divides b square. फिर से Theorem 1.2 को यूज़ करके हम बोलेंगे therefore 2 divides b also. अब इधर देखिए, यहाँ पर भी हमने बोला कि अगर 2 जो है ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो 2 ए को भी डिवाइड कर रहा होगा। यहाँ पे मैंने बोला कि अगर 2 जो है बी स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है मतलब 2 जो है बी को भी डिवाइड कर रहा है। तो आप देख रहे हैं इन दोनों में कॉमन है कुछ, 2 जो है ए को भी डिवाइड कर रहा है, 2 जो है बी को भी डिवाइड कर रहा है। इसका मतलब इन दोनों के पास कॉमन फैक्टर है 2, है ना। इसका मतलब A and B have at least 2 common factors. कौन कौन से? एक 1 और एक 2। तो इसका मतलब ये जो है हमारा कॉन्ट्राडिक्ट कर गया। क्यों कॉन्ट्राडिक्ट किया? क्योंकि हमने बिल्कुल स्टार्ट में बोला था कि हमारे पास ए और बी जो है को प्राइम नंबर है, मतलब 1 के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है। लेकिन जब हम करते आए प्रूफ तो हमें आगे दिख रहा है कि नहीं, ए और बी का तो कॉमन फैक्टर है 2, कॉमन फैक्टर आ गया ना 2, 2 ए को भी डिवाइड कर रहा है, 2 बी को भी डिवाइड कर रहा है। इसका मतलब हमने जो एज्यूम किया था वो कॉन्ट्राडिक्ट कर गया, हमारी बात हम पे कॉन्ट्राडिक्ट कर दी। तो इसका मतलब this contradicts the fact that A and B have no common factor other than 1। मतलब हमने जो बात बोली थी वो उसको हमने कॉन्ट्राडिक्ट कर दिया खुद ही कि ए और बी के, हमने बोला था ए और बी जो है को प्राइम नंबर है, मतलब और कोई फैक्टर नहीं है 1 के अलावा, पर यहाँ पर हमें दिख गया कि 1 के अलावा भी कॉमन फैक्टर है। इसका मतलब हमारा जो एजम्पशन था वही गलत है, इसका मतलब हमारा अजम्पशन गलत है। देयरफॉर रूट टू जो है वो इरेशनल है, क्योंकि हम तो रैशनल लेकर चल रहे थे ना, रैशनल लेकर हम प्रूफ कर रहे थे, लेकिन वो चीज़ प्रूफ हुई नहीं, मतलब खुद ही कॉन्ट्राडिक्ट कर गया। इसका मतलब रूट टू जो है हमारा इरेशनल है। तो I hope आपको ये चीज़ समझ आई होगी इसको हमने प्रूफ कर कैसे करना है। अब सेम इसी पैटर्न पर एग्जाम्पल है आपकी, एग्जाम्पल हमारी उसको देखते हैं। अब Example 5 जो है वो भी बिल्कुल सेम Theorem 1.3 की तरह है, जिसमें हमें बोला कि root 3 irrational है। पहले में हमारा था रूट टू इरेशनल है, तो सेम वही करेंगे, हम एज्यूम करेंगे कि नहीं इरेशनल नहीं रैशनल है। तो हम एज्यूम करेंगे कि रूट टू root 3 जो है हमारा रैशनल नंबर है, ठीक है। अगर रैशनल है तो root 3 जो होगा पी बाई क्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जाएगा, क्यू हमारा ज़ीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए, ठीक। अब हम बोलेंगे कि हमारा जो पी और क्यू है have common factor other than वन। हमने बोला कि पी और क्यू के पास एक कॉमन फैक्टर है अदर देन वन, तो डिवाइड करेंगे P and Q by the common factor. अब जो कॉमन फैक्टर है उससे डिवाइड कर दो तो हमारे पास नंबर जो आएगा नया root three is equal to A by B आएगा। जब हमने कॉमन फैक्टर जो था उससे डिवाइड कर दिया तो अब इसके पास कॉमन फैक्टर क्या रह गया, सिर्फ वन। तो हम बोलेंगे कि हमारा जो ए और बी है वो है को प्राइम नंबर। को प्राइम नंबर बताया मैंने क्या होते हैं। को प्राइम नंबर वो नंबर्स होते हैं जिनमें वन के अलावा और कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होता। जो कॉमन फैक्टर था उसको हम डिवाइड कर चुके हैं। ये चीज़ हो गई। अब बी उधर जाएगा, B root three is equal to A, squaring both sides. हमने जब स्क्वायर कर दिया तो ये आ गया three B square, three B square is equal to A square. ठीक है, तो मतलब देखकर पता चल रहा है कि ए स्क्वायर को थ्री डिवाइड करेगा, मतलब इससे हमें पता चल रहा है कि थ्री जो है डिवाइड्स ए स्क्वायर। अब हम करेंगे by theorem 1.2, 3 divides a. अगर थ्री ए स्क्वायर को डिवाइड करे तो थ्री ए को भी डिवाइड करेगा। ठीक है, तो अब हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, ए बाई थ्री जो है हमारा एक नया नंबर आएगा जिसको हम बोलेंगे सी। जब ए ने जब जब थ्री ने ए को डिवाइड कर दिया तो एक नया नंबर आएगा, उसको हम बोलेंगे सी। ठीक, और इसको हम ऐसे लिख सकते हैं A is equal to three C. Squaring वाली इस टर्म को हम, इस इक्वेशन को हम बोल देंगे नंबर वन, इस इक्वेशन को बोल देंगे नंबर टू। अब सब्सटीट्यूट सेकेंड इन वन, जो सेकेंड इक्वेशन है, जो हमारी ये ए की जो वैल्यू आई है, ये ए की वैल्यू आई है थ्री सी, इसको हम पुट करेंगे इस इक्वेशन में यहाँ पर। ठीक है, तो ये हमारा आ जाएगा three B square is equal to A square था, ए हमारा था थ्री सी, थ्री सी का स्क्वायर, तो ये बन गया हमारा three B square is equal to nine C square. अब इस दो इन दोनों में से हम थ्री को कैंसिल कर देंगे तो रह जाएगा हमारा B square is equal to three C square. ठीक है, अब यहाँ पर भी हमें देखकर पता चल रहा है कि थ्री जो है वो बी स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है, तो मतलब थ्री डिवाइड्स बी स्क्वायर। फिर से by theorem 1.2 3 divides B, अगर थ्री बी स्क्वायर को डिवाइड करे तो थ्री बी को भी डिवाइड करेगा। देयरफॉर हमें पता चला कि A and B have common factor three other than one. One के अलावा हमारे ए और बी के पास एक कॉमन फैक्टर है, कौन सा, थ्री, क्योंकि थ्री बी को भी डिवाइड कर रहा है, थ्री ए को भी डिवाइड कर रहा था। इसका मतलब ये कॉन्ट्राडिक्ट कर गया fact. Therefore this contradicts the fact that A and B are co-prime numbers. हमने बोला था ना स्टार्ट में कि ए और बी जो है हमारे को प्राइम फैक्टर है, जो भी और कोई फैक्टर था पी पी और क्यू में हमने उसको डिवाइड कर दिया था, तो पीछे कोई फैक्टर रहा ही नहीं था। लेकिन अब यहाँ पर देखकर पता चल रहा है कि बी और ए दोनों को थ्री डिवाइड कर रहा है, इसका मतलब दोनों के पास कॉमन फैक्टर है, मतलब दोनों को प्राइम नंबर्स नहीं है। देयरफॉर हमारी एजम्पशन जो होगी वो गलत होगी। Therefore root three is irrational number. ठीक, ये हो गया हमारा क्वेश्चन सॉल्व। सेम इसी तरह से आपको क्वेश्चन आ सकता है, रूट टू भी आ सकता है, रूट थ्री भी आ सकता है, रूट फाइव, रूट सेवन भी आ सकता है। तो ये क्वेश्चन श्योर श्योर आने ही आने हैं, तीन या चार मार्क्स के आते हैं, तो इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। अब हम करेंगे अपना एग्जाम्पल नंबर सिक्स। एग्जाम्पल सिक्स बोल रहे हैं show that five minus root three is irrational number. तो इसको देखते हैं हम कैसे सॉल्व करेंगे। अब इस तरह के जो क्वेश्चन है उसमें हम पहले ही एज्यूम कर लेते हैं, मतलब हम पहले ही बोल देते हैं कि हमारा जो रूट में नंबर है, जैसे root 3 है, वो Irrational numbers है। हम यहाँ पर पहले ही ही ये चीज़ मान लेंगे कि root 3 हमारा इरेशनल है, इतनी बात तो सही बोली। लेकिन ये जो फाइव माइनस root थ्री है ना, ये इरेशनल नहीं है, हम ऐसा बोलेंगे। इसमें एज्यूम करेंगे कि ना आप गलत बोल रहे हो, five minus root three irrational नहीं रैशनल है। तो वही चीज़ कि हम पहले एज्यूम करेंगे कि फाइव माइनस root थ्री जो है वो रैशनल नंबर है। ठीक है, अगर रैशनल नंबर है तो मतलब फाइव माइनस root थ्री जो है उसको हम ए बाई बी की फॉर्म में लिख सकते हैं। बी हमारा ज़ीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए और साथ में ए एंड बी जो हैं वो इंटीजर्स हैं। यही डेफिनेशन होती है ना रैशनल नंबर की। तो हमने एज्यूम कर लिया कि फाइव माइनस root थ्री हमारा रैशनल नंबर है। ठीक, अब इसको थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे। Five minus a by b is equal to root three कर सकते हैं, root 3 को उधर ले जाएंगे, ए बाई बी को इधर ले जाएंगे लेफ्ट हैंड साइड पर, इतना कर सकते हैं। थोड़ा और सॉल्व करेंगे, five b minus a whole divided by b is equal to root three. ये हमने सिंपल एलसीएम लिया, ये चीज़ हो गई। अब हमें पता है कि हमारा ए और बी इंटीजर है, फाइव भी इंटीजर है, और साथ में ये जो पूरा बन रहा है ये पी बाई क्यू के फॉर्म में बन रहा है, मतलब this numerator divided by numerator divided by denominator बन रहा है। इसका मतलब हम बोलेंगे कि हमारा since A and B are integers, तो इंटीजर्स को आपस में डिवाइड करो, प्लस करो, माइनस करो, कुछ भी करो, नंबर जो हमारा आता है वो हमारा रैशनल ही आता है। तो यही हम बोलेंगे कि since a and b are integers we get five minus a by b is rational number. ठीक है, फाइव भी आप खुद में इंटीजर है ना, ए भी इंटीजर है, बी भी इंटीजर है, और साथ में ये देखने में भी पता चल रहा है पी बाई क्यू की फॉर्म बना रहा है। तो हम बोल देंगे कि ये जो है हमारा पूरा नंबर रैशनल नंबर है। अगर हमारा left hand side rational number है तो मतलब राइट हैंड साइड भी रैशनल होगा। हमारा लेफ्ट हैंड साइड जो है five minus a by b, अगर ये जो चीज़ है ये पूरी की पूरी रैशनल है तो राइट हैंड साइड भी तो हमारा रैशनल हुआ। लेकिन हमने स्टार्ट में बोल दिया कि हमारा जो रूट फाइव है वो Irrational numbers है, तो इसका मतलब ये कॉन्ट्राडिक्ट कर गया। But we know that root three is irrational. यहाँ पे बोला कि root 3 जो है रैशनल बन रहा है, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड रैशनल है तो राइट हैंड साइड भी रैशनल होगी, पर हमें पता है कि root 3 हमारा इरेशनल है, तो इसका मतलब ये कॉन्ट्राडिक्ट कर गया हमारे फैक्ट से, हमारे अजम्पशन से कि फाइव माइनस root 3 जो है रैशनल नंबर है। Therefore five minus root three is irrational number. जो प्रूफ करना था हमने प्रूफ कर लिया, लेकिन कैसे किया? कॉन्ट्राडिक्ट करके। अज्यूम किया हमने कि नहीं, पहले हमने बोला कि फाइव माइनस root 3 जो है हमारा रैशनल नंबर है। और इन क्वेश्चंस में एक हेल्प यही हो जाती है कि हमें पता होता है पहले कि जो रूट के अंदर जो नंबर है वो पूरा का पूरा इरेशनल है, उस चीज़ को हमें प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है। बाय द वे आपको ये टर्म फाइव माइनस root 3 देखकर पता चला कि ये हमारा प्योर इरेशनल है कि इम्प्योर इरेशनल है। ये हमारा इम्प्योर इरेशनल है क्योंकि ये रैशनल माइनस इरेशनल से मिलकर बना गया है। सेम उसी तरह से हमारा Example 7 है, उस पर भी हमने प्रूफ करना है। तो Example 7 हमारा कह रहा है कि show that three root two is irrational है। बताइए ये रैशनल हमारा इम्प्योर है कि प्योर है? ऑब्वियसली इम्प्योर है। क्यों? क्योंकि ये rational number multiply by irrational number से बना है पूरा नंबर। ये पूरा नंबर जो है हमारा थ्री थ्री हमारा रैशनल नंबर है और रूट टू इरेशनल है, उससे फॉर्म होके बना है। तो हमें पता है कि ये Irrational numbers है, बट स्टिल हमें प्रूव करना है, तो हम क्या बोलेंगे सबसे पहले कि हमारा थ्री रूट टू जो है रैशनल नंबर है। तो सेम वैसे ही हम एज्यूम करेंगे कि थ्री रूट टू जो है रैशनल नंबर है। अगर रैशनल नंबर है तो थ्री रूट टू को हम ए बाई बी की फॉर्म में लिख सकते हैं, जहाँ पर हमारा बी जो है वो ज़ीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए और ए और बी हमारे इंटीजर्स होते हैं।
ठीक, इतनी बात। अब इसको थोड़ा रीअरेंज करते हैं। रूट टू को ए बाई थ्री भी लिखेंगे। ठीक, अब हम इसको प्रूफ करेंगे कि ये हमारा रैशनल है कि इरेशनल है। इसका तो हमें पता है कि रूट टू हमारा इरेशनल नंबर ही है, लेकिन इसको देखेंगे। हमें पता है since three a and b, three a and b are integers, ये सब क्या है, इंटीजर्स हैं। Therefore a by three b is rational. मैंने बताया ना, इंटीजर्स को आप प्लस करो, माइनस करो, मल्टीप्लाई करो, डिवाइड करो, कुछ भी करो, जो नंबर फॉर्म करेगा वो हमारा हमेशा रैशनल नंबर होता है। तो इसका मतलब ये अगर रैशनल है तो इसका मतलब रूट टू भी रैशनल होगा। Therefore root two is also rational, but we know that root two is irrational. इतनी बात हमें पता है कि रूट टू हमारा इरेशनल है। तो बस सामने पता चल गया कि हमारा ये जो हमने जो बोला कि ये रूट टू हमारा रैशनल है, वो चीज़ कॉन्ट्राडिक्ट कर गई। अगर रूट टू कॉन्ट्राडिक्ट कर गई तो इसका मतलब three root two rational number हमने जो बोला वो चीज़ भी कॉन्ट्राडिक्ट कर गई। Therefore this contradicts, this contradicts the fact that root two is irrational. Root two हमारा इरेशनल है, ये हमें कॉन्ट्राडिक्ट कर गया ये चीज़। Therefore three root two is irrational. इसका मतलब जो हमारा थ्री रूट टू था वो पूरा का पूरा क्या नंबर है, इरेशनल नंबर है। यही चीज़ हमने करनी थी प्रूफ। मतलब ये कि इन क्वेश्चंस को हमने अप्रोच कैसे करना है, कोई भी आपको इरेशनल नंबर दिया है तो हमने उसमें ए बाई बी की फॉर्म पहले बनाई और फिर उसके बाद जो इरेशनल नंबर आपको पता है उस चीज़ को हमने एक साइड पे कर दिया और बाकी सबको दूसरी साइड पे कर दिया। तो जब दूसरे बाकी जो जितना भी होगा ये हमें पता चल जाएगा कि ये रैशनल है क्योंकि इंटीजर से फॉर्म हुआ है, तो वो खुद भी वो खुद ही इसको कॉन्ट्राडिक्ट कर देगा कि रूट टू हमारा रैशनल है। तो इन क्वेश्चंस में यही चीज़ करनी है। तो इसी के साथ हमारे सारे एग्जाम्पल्स हो गए ये सॉल्व। आई होप आपको सारे क्वेश्चन, सारे एग्जाम्पल, थ्योरम सब कुछ समझ आया होगा। बस अगर आपको ये समझ आ गया तो हमारा जो एक्सरसाइज 1.2 है वो उसमें भी सेम यही इन्हीं टाइप्स के क्वेश्चन है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे वही, और इस तरह के क्वेश्चन आपके थ्री टू फोर मार्क्स के आते ही आते हैं एग्जाम में। तो इसको अच्छे से प्रिपेयर करना। कोई भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पूछना। और नेक्स्ट वीडियो हमारी होगी एक्सरसाइज 1.2 पर, तो उसके लिए स्टे ट्यून्ड और Telegram group ज़रूर ज्वाइन करना, सारी अपडेट्स आपको वहाँ पर ही मिलेगी। तो इसी के साथ thank you so much, bye bye, take care.